तो आज का टॉपिक है liquidity के बारे में। क्या होती है ये liquidity? You have probably heard this term liquidity a lot under smart money concept, right? इतना ज़्यादा इसको कॉम्प्लिकेटेड बना दिया गया है liquidity बोल बोल के कि लोगों को अब समझ नहीं आ रहा है कि ये liquidity एक्चुअली में जो है वो कहाँ स्पॉट करनी है, और जो आपके लिए फ़ायदेमंद होने वाली थी वही अब आपके लिए क्या बन गई है, एक प्रॉब्लम बन के रह गई है। देखिए, अगर एज अ ट्रेडर आप अपने ट्रेडिंग सेटअप को क्लीन एंड इजी नहीं रखेंगे तो आपको ट्रेडिंग में बहुत ज़्यादा मुश्किलें आएंगी, राइट? तो आपका मेनली काम ये है कि आप अपने ट्रेडिंग सेटअप को बिल्कुल क्लीन रखें। अब बात आती है इस कॉन्सेप्ट की, तो इस कॉन्सेप्ट को रादर देन हम कॉम्प्लिकेट बनाएं, हम ट्राई करेंगे कि बहुत सिंपल बना के रखें, ठीक है, जिसकी वजह से आपको आपकी ट्रेडिंग जर्नी में हेल्प मिले और आप जल्दी से जल्दी प्रॉफिटेबल बन पाए। अच्छा, तो अब liquidity की अगर हम बात करें, ठीक है, आपने ये कुछ एग्जाम्पल्स देखे होंगे, लोगों ने दिखा दिए होंगे, ठीक है, कुछ डेफिनेशंस होंगी जो लोगों ने आपको बता दी होंगी, एंड you think कि आपको liquidity का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है, ठीक है, बट जब आप चार्ट में स्पॉट करते हैं तो आपको नहीं समझ में आ रहा। तो बेसिकली प्रॉब्लम कहाँ हो रही है? देखिए, प्रॉब्लम एक ही चीज़ है कि आप चीज़ों को बहुत ज़्यादा बुकिश ले रहे हैं, ठीक है। अच्छा, आज बात करते हैं liquidity में पहले डेफिनेशन की, फिर ये कहाँ स्पॉट करी जाती है, क्या होती है, इसको कैसे अपने बेनिफिट में ला कर हमें ट्रेड करना है, ये सब हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड है ये सब जानने के लिए और अगर आपको अपनी जर्नी एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर की बनानी है तो then do watch this video till the end, ठीक है, और आपको नोट्स बना के रखनी है, राइट। अच्छा, ठीक है, अब हम बात करते हैं liquidity की। तो भाई देखो, liquidity पहले एक बार डिफाइन देख लेते हैं क्या है। क्या है, liquidity can also refer to price level where orders accumulate, making an asset class liquid. A liquidity sweep is a phenomena in SMC that occurs when large market players execute large volume trades to trigger a group of pending buy or sell orders at certain price level. This allows them to enter a large position with minimal slippage, which often results in rapid price movement and target liquidity zones. भाई ये जो बात इन्होंने लिखी है, ये बात मैं आपको अभी दिखाई दे रहा हूँ, ये देखो, ऐसे आपका प्राइस जो है ना वो एक्यूमुलेट करता है, ये देखो, ठीक है, क्लियर है। ये कहते हैं, इसी को कहते हैं प्राइस एक्यूमुलेशन। अब होता क्या है, हर बार प्राइस सेम तरीके से एक्यूमुलेट नहीं करता मेरे भाई, और इसी का एग्जाम्पल ये liquidity एग्जाम्पल है। आपको जब भी कभी मार्केट में एक्यूमुलेशन दिखेगा तो वो एक तरीके का नहीं दिखेगा, राइट। वो कभी ऐसा दिखेगा, कभी ऐसा, कभी ऐसा, कभी ऐसा। ये अगर आप खुद स्पॉट करेंगे तो ये आपको कौन सा दिख रहा है, ये आपको ये वाला दिख रहा है, दिख रहा है ये लास्ट में क्लियर है? एंड उसके बाद जैसे ही मार्केट ने यहाँ पे इसको स्वीप करा, ये देखो सारे ऑर्डर्स हो गए स्वीप। अब मार्केट को क्या, देखो दो चीजें होती है मार्केट ही, liquidity क्या है, liquidity बाइंग और सेलिंग दोनों liquidity है, ठीक है। जो लोग बेच रहे हैं एज इन सेल कर रहे हैं, ठीक है, वो भी बड़े-बड़े प्लेयर्स के लिए liquidity है, और जो लोग खरीद रहे हैं वो भी बड़े-बड़े प्लेयर्स के लिए liquidity है। जिन लोगों ने यहाँ पे बेचा होगा, भाई देखो अब आप कहेंगे सर क्यों बेचा होगा, भाई बेचा नहीं होगा तो आप ये बताओ, आपको ये चीज़ पता नहीं क्यों नहीं समझ आ रही कि बिना बेचने और खरीदने के तो मार्केट कहीं जा ही नहीं रहा है। बात यह है कि आप खरीद बेच नहीं रहे हो तो आपको लग रहा है और लोग भी खरीद और बेच नहीं रहे। जितने लोग इस ट्रेंड लाइन को, जिन जिन लोगों ने इस ट्रेंड लाइन को बनाया होगा, वो सबके दिमाग में एक ही चीज़ होगी कि भाई ये एक असेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है या ये एक ट्रेंड लाइन जा रही है, मैं यहाँ खरीदता हूँ, मैं यहाँ खरीदता हूँ, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम शायद आपकी नज़रों से नहीं, अ, आपको दिख रहा, बट बहुत से ट्रेडर्स होंगे जो यहाँ पे खरीदेंगे, बहुत से ट्रेडर्स होंगे जो यहाँ खरीदेंगे, राइट, बहुत से ट्रेडर्स होंगे जो यहाँ खरीद रहे होंगे इस ट्रेंड लाइन के टच पे, ठीक है। ये होते हैं बायर्स और ये होती है बाइंग liquidity, ठीक है। बायर्स liquidity बना रहे हैं क्योंकि उन्हें लग रहा है कि मार्केट ऊपर जा रहा है। कैसे लग रहा है? क्योंकि वो एक ट्रेंड लाइन उन्होंने मार्क करी हुई है और वो उसी को राइड करना चाह रहे हैं, ठीक है। फिर आते हैं सेलर्स। सेलर्स कौन है? ये है सेलर्स, ठीक है, जिनको दिख रहा है कि मार्केट यहाँ पे मल्टीपल टच ले रहा है, ठीक है, यहाँ पे ले रहा है। ये वो लोग हैं जो ट्रैप हो रहे हैं सेलिंग में, ये सेलर्स हैं। क्यों है? क्योंकि इन्होंने यहाँ पे एक जोन देखा हुआ है, एक कि यहाँ पे रेजिस्टेंस है, सेलिंग हो रही है, वो यहाँ पे ट्रैप हो रहे हैं, ठीक है। मैं आपको रियल लाइफ एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ। फिर हमने क्या पढ़ा, Smart Money क्या करते हैं, सबसे पहले उन्होंने इस विक से, ये विक का कलेक्ट करना ही सबसे बड़ी बात होती है, इस विक से कलेक्ट करे सारे जितने लोगों ने सेल किए थे उनके ऑर्डर्स हो गए कलेक्ट, ठीक है। उन्होंने यहाँ पे एक सेल मतलब करा है, इसका मतलब उनका उल्टा बाई, यहाँ से सारे वो ऑर्डर्स गए। फिर उन्होंने टारगेट क्या किया, टारगेट किया ये सारे बाइंग ऑर्डर्स को, ठीक है, उन्हें liquidity मिल गई। ये सारे ऑर्डर्स उनके फिल होते जाएंगे, उनको कोई टेंशन ही नहीं है। देखो उनको चाहिए था पहली बात हैवी अमाउंट में कि कोई उनके ऑर्डर खरीदे, तो उन्होंने यहाँ पे कराया फेक आउट। उसके बाद अब वो अब यहाँ पे क्या कर रहे हैं आप खुद बताओ मुझे, यहाँ पे वो कर रहे हैं दबा के सेलिंग, और किन किन के ऑर्डर्स ट्रिगर होते जा रहे हैं, सारे ट्रिगर्स होते जा रहे हैं जिन्होंने करी है यहाँ पे बाइंग, ठीक है। और एक लार्ज डिफरेंस देखो क्रिएट, इन्हीं को, इन गैप्स ये क्यों बनते हैं, इस गैप्स के बनने से, ये गैप आपको दिख रहा है, ये गैप बनते ही तभी है जब आप समझ जाओ कि लार्ज मनी जो है वो घुस गई है मार्केट में, ठीक है। जब गैप्स नहीं बन रहे थे इस पूरे जोन में, इसका मतलब कि कोई Smart Money नहीं है और ये पूरा जोन एक्यूमुलेशन का बना हुआ है, ठीक है। और as soon as Smart Money ने घुसा मार्केट में, उन्होंने सारे ऑर्डर्स कर दिए ट्रैप, ठीक है। इसी को कहते हैं liquidity trap. अच्छा ठीक है, आई होप आप ये समझ गए होंगे बात। लेकिन ये आती है कि ये liquidity traps बनते कैसे हैं। देखो ये liquidity traps, ये आप जोन देख रहे, ये देख रहे हो, अगर पता नहीं, मुझे नहीं पता, ये दिख तो रहा है, ये सब है liquidity traps, आप समझ रहे हो। इन्हीं को बोला जाता है liquidity traps के बारे में। क्या होते हैं देखो, हर बार आपको ये ट्रेंड लाइन नहीं मिलेगी, कभी-कभी आप खुद, अभी मैं आपको स्पॉट भी कराऊंगा, आप खुद एक चीज इमेजिन करो, ठीक है, वो क्या, और इसी को कहते हैं अपनी साइकोलॉजी को सुधारना। मार्केट नीचे आ रहा है, ठीक है, मुझे सिर्फ एक चीज का क्वेश्चन है, अगर मार्केट में सेलिंग हो रही है तो ये मार्केट ये मूव दे ही कैसे रहा है, ये वाला, ठीक है, और उसके बाद फिर मार्केट में ये नीचे का मूव यहीं से आया कैसे, क्वेश्चन तो यही आता है। फिर मार्केट में ये मूव आया ही कैसे, ठीक है। मैंने क्या बोला, जस्ट बिकॉज आप खरीद और बेच नहीं रहे हो बिकॉज ऑफ फियर और एनीथिंग, दैट डजेंट मीन कि लोग नहीं खरीद रहे और बेच रहे हैं, ठीक है, वो बाइंग और सेलिंग कर रहे हैं। और यही बाइंग सेलिंग जब गलत जगह पे होती है तो वो liquidity बन जाती है। यही सेम चीज़ अगर सही जगह पे होती है तो आपको प्रॉफिट दे देगी, बट बिकॉज ऑफ, हम बोल सकते हैं FOMO, fear of missing out, या बिकॉज ऑफ, uh, लेस नॉलेज, आप लोग उन जगह पे बाइंग और सेलिंग करते हो जो ना ही आपके सेलिंग या बाइंग के मतलब की है और ना ही आपको वो एक प्रॉफिटेबल ट्रेड दे सकती है। बट क्या करें, आप लोग करते हो, जिसकी वजह से, क्या बोला मैंने, जिसकी वजह से आप liquidity बन जाते हो। किनके लिए, समझ जाओ Smart Money के लिए। तो एज अ रिटेलर, क्योंकि देखिए आप में से बहुत लोग होंगे अभी जो ये वीडियो शायद देख रहे होंगे जिनको नहीं पता भाई कि कहाँ खरीदना है, कहाँ बेचना है, क्यों खरीदना है, क्यों बेचना है, उनके पास कोई ट्रेडिंग सिस्टम, कोई ट्रेडिंग प्लान नहीं होगा। देन वो ऐसे ही मूव्स में ट्रैप होते हैं। अच्छा, अब ऐसे मूव में कैसे ट्रैप होते हैं वो भी समझ लेते हैं। शायद आपने क्या हुआ, आपने शायद कैंडल स्टिक्स के बारे में पढ़ लिया हो, राइट। अब कैंडल स्टिक्स के बारे में पढ़ने की वजह से आपको यहाँ पे एक एनगल्फिंग कैंडल दिख गई, ग्रीन मान लेते हैं, ठीक है। तो आपने तो यही सीखा है कि भैया ग्रीन एनगल्फिंग कैंडल बने तो भाई खरीदो, तो आपने खरीद लिया। ये नहीं पता आपको आपका टारगेट क्या है, आपको ये नहीं पता कि आ, मुझे कितना होल्ड करना है, क्या रिस्क रिवॉर्ड रखना है, कुछ नहीं, आप बस ट्रैप हो गए हो। अच्छा, जब आपने खरीदा है तो ऐसे बहुत से लोग होंगे जो यहाँ बेचना भी चाह रहे होंगे, ठीक है, उनको ये नहीं पता कि मैं यहाँ ही से क्यों बेचना चाह रहा हूँ, बस वो बेचना चाह रहे हैं, उनके पास कोई प्रॉपर रिस्क रिवॉर्ड नहीं है, ठीक है। तो बहुत से लोग यहाँ पे बेचना चाह रहे हैं, बहुत से लोग यहाँ पे खरीदना चाह रहे हैं। आई होप आप समझ। और ये सब जो है, ये सब क्या बनते हैं, ये सब liquidity बनते हैं, समझ रहे हो। कोई खरीदना चाह रहा है तो कोई बेचना चाह रहा है, और वही यहाँ पे हो रहा था। बहुत से लोग यहाँ पे एज अ विक देख देख के बाइंग कर रहे थे, बहुत से लोग ये कैंडल्स देख के सेलिंग कर रहे थे, एंड एट लास्ट सब के सब ट्रैप हो गए, ठीक है। अच्छा, अब ये कभी-कभी और कैसे ट्रैप होते हैं वो समझ लेते हैं। देखो ये पैटर्न्स है, आपको खुद दिखते होंगे मार्केट में। कभी-कभी सॉरी मार्केट नीचे आया, अच्छा इस स्विंग को ब्रेक नहीं किया, अगर स्विंग को ब्रेक कर देता तो लोग कहते कि डाउन ट्रेंड चल रहा है, बट नहीं किया, यहाँ पे टच किया और थोड़ा ऊपर चला गया। अच्छा, अब इससे क्या हुआ, इससे भी लोगों के दिमाग में यही आया कि भाई ये तो डबल बॉटम बना दिया इसने, है ना, डब्लू बना दिया है। तो लोगों लोगों को तो यही सिखाया गया भैया जब डबल, आप लोगों को देखो एज अ रिटेलर सिखाया ही यही गया कि भैया डबल बॉटम बना है तो, और यहाँ पे नेक लाइन है, ये नेक लाइन देखो ब्रेक हुई है, तो आपको क्या करना है, आपको करनी है बाइंग। डब्लू बन चुका है, आप ऐसे कुछ प्लान करते हो, मार्केट आपके प्लान को चौपट करके यहाँ आ जाता है, ठीक है। तो इसे बोलते हैं इक्वल लो की liquidity, क्योंकि ये सेलिंग में है। अभी तक आप ये नहीं समझ पा रहे हो कि मार्केट अपना डायरेक्शन बाइंग से सेलिंग और सेलिंग से बाइंग में बदलता कब है, जिसे हम लोग चौक, चेंज ऑफ कैरेक्टर कहते हैं, और उसी की वजह से लोग इस चीज़ में ट्रैप होते हैं। कभी-कभी लोग मल्टीपल ऐसे ही होता है, ठीक है, ऐसे हुआ, देन मार्केट ने यहाँ टच किया, अब लोगों को लगा ये तो ट्रिपल बॉटम है, किसी को लगा ये तो यहाँ पे देखो एक्यूमुलेट हो रहा है, ये फटेगा तो ऊपर की तरफ जाएगा, ऐसे नहीं जाएगा, ठीक है। मार्केट को जाने के लिए कोई ना कोई इंडिकेशन बनाना पड़ता है, और उसके लिए भी मार्केट में कुछ जोन्स होते हैं। मार्केट हर जगह बस ऐसे अगर करने लगेगा ट्रैप, तो इसका मतलब ये नहीं कि मार्केट सेम जगह पे फट जाएगा। मार्केट में होते हैं जोन, जिन्हें हम लोग बोलते हैं प्रीमियम एंड डिस्काउंट जोन, ठीक है। ये ज़रूरी होते हैं एज अ ट्रेडर आपको अच्छी ट्रेड्स देने में। प्रीमियम अगर आप सेलर हैं तो आपको बेचना ही प्रीमियम में है, और अगर आप बायर है तो आपको खरीदना ही डिस्काउंट में। क्या बोला मैंने? तब आपको खरीदना ही डिस्काउंट में। मैं ये नहीं कह रहा कि मार्केट जो है वो हर बार डिस्काउंट में आएगा या हर बार प्रीमियम में, बट जितनी बार वो आएगा नहीं उतनी बार आपको ट्रैप जरूर कर देगा, ठीक है। और आपकी अच्छी ट्रेड जो होगी, हाई रिस्क रिवॉर्ड ट्रेड, वो सारी मिस हो जाएगी। क्यों? बिकॉज आप जो है वो हर बार हर मूव को समझेंगे कि मार्केट ऊपर जाना चाह रहा है या नीचे, रादर देन ये समझने को कि मार्केट का ओवरऑल स्ट्रक्चर क्या है, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो फिलहाल के लिए मार्केट का पूरा स्ट्रक्चर ये क्या है, बेयरिश है, ठीक है। मार्केट ने अब जाके अपना करेक्टर बुलिश करा है, राइट, बिल्कुल सही बात है। अब जाके जिन जिन लोगों ने प्लान ये करा होगा, ठीक है, आप आई होप समझ रहे होंगे कि मार्केट अब तो यहाँ से ऊपर जा रहा है, वो सब के सब हर बार यहाँ पे ट्रैप हुए, ये वाले जोन और ये जोन में और ये सब जोन में मार्केट ट्रैप हुए हैं, ठीक है। जिन जिन ने ये सोचा है कि मार्केट जो है वो कहाँ जा रहा है, ऊपर, मार्केट अब जाके कहीं ना कहीं मार्केट ने ये बोला है कि मैं ऊपर जा सकता हूँ। अच्छा, तो अब हमने देखो क्या ड्रॉ किया है, हमने एक फिब ड्रॉ किया हुआ है, आप देख रहे हैं स्विंग लो से स्विंग हाई, और उसका जो ये पॉइंट है ये 50% है। अब अगर मार्केट इसके नीचे इन लेवल्स पे कहीं पर भी आएगा और एक अच्छी जोन बनाएगा इस लेवल पे, तब जाके हम सोचेंगे कि हमें जो है वो क्या करनी है, बाइंग। जब इस जोन पे आएगा, इसके पहले ना ही मैंने अपने आप को बाइंग में यहाँ पे ट्रैप करवाया। यहाँ पे क्या था आपको देखिए, एक अच्छा जोन कैसे स्पॉट करते हैं उसके लिए आगे जाके वीडियो बनेगी, बट मैंने अपने आप को इस जोन पे ट्रैप नहीं करवाया, मैंने आपको इस जोन पे ट्रैप नहीं करवाया, ठीक है। मैंने अच्छे जोन का वेट किया, उसके बाद भी मार्केट ने जब यहाँ ये वाली liquidity ले ली, ये वाली liquidity लेने के बाद मैंने इस लोअर टाइम फ्रेम पे स्विच किया, तब जाके मैंने एक एंट्री प्लान करी, राइट। वो उस एंट्री को भी मैंने बहुत ज़्यादा होल्ड नहीं करा बिकॉज मुझे दिख रहा था कि मार्केट जो है वो एक बहुत ज़्यादा डाउन ट्रेंड में है, ठीक है। ऐसे केसेस में अगर आपको अपने प्रॉफिट कमाने हैं तो आपको हमेशा छोटे टारगेट्स ही प्लान करने चाहिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़, आपको अच्छे जो, अगर आप इस स्विंग हाई और लो पॉइंट को पकड़ोगे तो आपको क्लियरली दिख जाएगा कि मार्केट जो है वो एक बहुत अच्छे डिस्काउंट एरिया पे था जहां से मैंने खरीदने का प्लान किया, राइट। तो एज अ liquidity कुछ अलग नहीं है, liquidity बाइंग भी liquidity है, सेलिंग भी liquidity है। जब जब मार्केट नीचे आ रहा है जब जब मार्केट नीचे आ रहा है और ओवर स्मार्ट पीपल बाय कर रहे हैं, वो अपने आप को एक liquidity बना रहे हैं, आपको बस ये समझना है। और जब जब मार्केट ऊपर जा रहा है तब तब जितने लोग सेल कर रहे हैं वो अपने आप को एक liquidity बना रहे हैं, ठीक है। अगर आपको सेलिंग में बाइंग बनना है तो मार्केट को पहले प्रॉपर liquidity ग्रैब करने दो, फिर ऊपर जाने का इंडिकेशन देने दो। सेम वे अगर आपको सेलर बनना है तो मार्केट को पहले प्रॉपर सेलिंग करने दो, फिर उसके बाद रिएक्शन पे आपको ट्रेड लेना है। ये जो अर्ली बायर्स और अर्ली सेलर्स होती हैं, इन्हीं को हम लोग liquidity का नाम देते हैं। मतलब ऐसा कुछ बहुत अलग रूल नहीं है। तो ये क्या होता है, सिंपल एक चीज समझाता हूँ। जब मार्केट ऐसे नीचे आ रहा है, अगर मार्केट ने ऐसा कुछ बना दिया, ठीक है, फिर ये कर दिया, तो आपको यहाँ पे एक बाइंग प्लान करनी चाहिए, बट आपका टारगेट भी फिर वो liquidity ही होना चाहिए। आपका टारगेट अगर आप यहाँ पे <clears throat> खरीद के अगर आप प्लान कर रहे हो कि आप मैं one is to ten, one is to twenty की ट्रेड ले लूँ, तो नहीं, आपका स्टॉप लॉस हमेशा स्विंग लो के नीचे होना चाहिए और आपका टारगेट भी बहुत छोटे, यहाँ भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ठीक है, टारगेट वन, टारगेट टू। तो liquidity क्या है, liquidity ही टारगेट है और liquidity ही एंट्री है। आपको ये समझना पड़ेगा, जब जब liquidity स्वीप होगी तब तब आपको एंट्री करनी है, और जब जब liquidity अपोजिट liquidity होगी वो आपका टारगेट बनेगा, ठीक है। यहाँ पे ये जो liquidity थी, ये जो liquidity थी, ये क्या है, ये मेरा इसका जब ये स्वीप हुआ है, ये जब इसका यहाँ पे स्वीप हुआ है, ठीक है, तो ये मेरी क्या है, ये मेरा इंडिकेशन है एंट्री का। और ये जितनी भी अपोजिंग liquidity है यहाँ पे, फिर यहाँ पे, ये सब मेरा क्या है, टारगेट। क्लियर है? बस आपको इतना मेरे भाई ट्रेड करना है, उसके अलावा ज़्यादा दिमाग मत लगाओ liquidity पे। बस अच्छा जोन पकड़ो, अगर अच्छा जोन नहीं मिलना है तो उसके लिए फिब ड्रॉ करो, हमेशा फिफ्टी परसेंट के नीचे ही स्पॉट करो। उसके ऊपर से मार्केट जा रहा है जाने दो, उसको हाथ जोड़ के बोलो थैंक यू, आपने मुझे बचा लिया liquidity बनने से। और जब जब मार्केट आपके जोन में आए तब तब ये आपको ट्रेड करना चाहिए। इसीलिए मैं अभी कोई बाइंग नहीं कर रहा हूँ। अगर मैं बिटकॉइन में प्लान करूँगा बाइंग का तो इस फिफ्टी परसेंट जोन के नीचे अगर कहीं भी मार्केट एक अच्छा मुझे एंट्री अपॉर्चुनिटी देगा तो आई टेक इट. क्लियर है? Thank you so much.